दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ crispy corn samosa की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये देखिए कितना खास्ता और कुरकुरा ये समोसा है। तो ये ऐसा ही बनता है और इसके साथ ये जो डो मैं बनाई थी उसका थोड़ा सा पार्ट बच जाता है, तो इसका मैं ये नमकीन बनाई थी। ये भी देखिए कितना बढ़िया बना है। तो चलिए इसे बनाते कैसे हैं देख लीजिए। गैस पे मैं कढ़ाई डाल दी और उसमें मैं एक बड़ा चम्मच जितना तेल डाल दी। इस समोसा का फिलिंग मैं बना के तैयार कर रही हूँ। तो तेल गर्म होते ही इसमें मैं दो बड़े साइज़ का प्याज को बारीक काट के रखी थी, इसको डाल दी और थोड़ी देर के लिए हम प्याज को सौटे करेंगे। प्याज का कच्चापन दूर हो जाए और प्याज जब थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए तब हम इसमें बारीक कटा हुआ अदरक लहसुन डाल देंगे और इसको भी हम थोड़ा सा भूनेंगे। एक हरा मिर्च भी मैं बारीक काट के रखी थी, उसको भी डाल दी और ये दोनों डाल के फिर से थोड़ी देर के लिए हम प्याज के साथ ये दोनों को भी भून लेते हैं। अब मैं इसमें एक कटोरी कॉर्न डाल रही हूँ, स्वीट कॉर्न। ये कच्चा ही है, मैं उबाल के नहीं रखी थी, आप चाहे तो उबाल के भी इसमें डाल सकते हैं। कॉर्न बहुत जल्दी पक जाता है, तो तीन चार मिनट इसको भूनने के बाद ये पक जाएगा और इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो जाएगा। तो अभी आप देख पा रहे हैं इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो गया है और ये पक गया है। तो अब मैं इसमें सूखे मसाले डाल लेती हूँ। सूखे मसाले में एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर डाल लेंगे। अब मैं इसमें आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर डाल लेती हूँ। ये सबको अच्छे से हम मिला लेंगे। गैस का फ्लेम कम करके मसाले को भी हम कॉर्न के साथ थोड़ी देर के लिए भून लेते हैं और इसमें बाइंडिंग बिल्कुल भी नहीं है। तो अब मैं इसमें एक चम्मच सत्तू डाल रही हूँ। चना का सत्तू जो खाने वाला होता है वही मैं डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसकी जगह पे बेसन को भी डाल सकते हैं। तो बेसन पहले ही भून लीजिएगा, क्योंकि ये मसाला भून गया है तो इसमें बेसन कच्चा डाल दीजिएगा तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो भुना हुआ बेसन डाल दीजिएगा इसमें एक चम्मच, इससे अच्छा बाइंडिंग आ जाएगा। मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक भी डाल ली और अब मैं इसमें लास्ट में थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल के इसको मिला लेती हूँ और गैस बंद करके इसको अभी हम ठंडा होने देंगे। अब हम डो बना के तैयार करेंगे। तो एक बाउल में एक कटोरी मैं मैदा डाल रही हूँ, पहले से ही छान के रखी थी मैदा को मैं। इसमें मैं आधा चम्मच जितना नमक डाल दी और एक चम्मच तेल डाल दी। ये सब डालने के बाद बढ़िया से इसको क्रम्बल करते हुए मिला लेंगे और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के सेमी सॉफ्ट आटा गूँथ के तैयार करेंगे। बहुत ज़्यादा आटा को आपको हार्ड नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं रखना है। सेमी सॉफ्ट आटा गूँथ के तैयार करिएगा तो बढ़िया उससे सीट बनता है। तो इस तरीके से ये देखिए मैं बहुत अच्छे से आटा को गूँथ ली और ये सेमी सॉफ्ट आटा गूँथ के तैयार हो गया। इसका मैं लोई काट लेती हूँ। तो पाँच या छः जितना आपका इसमें आटा में लोई बन जाए उतना आप काट लीजिए। थोड़ा बड़ा बड़ा ही लोई रखेंगे और इसको हथेली पे घुमा के इस तरीके से चिकना कर लेते हैं। और अब हम इसको बेलेंगे। तो बेलने के लिए आपको रोटी से बड़ा बेलना है और थोड़ा पतला ही बेलिएगा। जितना पतला हो सके उतना आप बेल लीजिएगा, लेकिन रोटी से थोड़ा बड़ा रखिएगा। तो इसी तरीके से मैं ये सारे रोटी को बेल के तैयार कर ली।
अब हम इस रोटी का लेयर बनाएँगे तो इसके लिए एक रोटी रखेंगे, इसके ऊपर हम एक चम्मच तेल डालेंगे और तेल डालने के बाद बढ़िया से इसके ऊपर हम फैला लेते हैं तेल को और इसके ऊपर हम थोड़ा सा सूखा मैदा छिड़क देंगे और फिर से अब हम दूसरा रोटी लेंगे और इसके ऊपर इसको डाल देंगे। फिर से इसके ऊपर एक चम्मच तेल डालेंगे और तेल डाल के बढ़िया से फैला लेंगे। हर तरफ कोने-कोने में अच्छे से तेल लग जाना चाहिए और फिर से इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा मैदा छिड़क दीजिए और फिर इसके ऊपर तीसरा रोटी डाल दीजिए। इसी तरीके से आपने जितना रोटी बेला है सबको एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से चिपका लीजिएगा। थोड़ा सा तेल और सूखा मैदा इसके ऊपर छिड़क के डालने से जब हम रोटी को पकाएँगे तो एक दूसरे से अलग-अलग हो जाएगा, बहुत आसानी से खुल जाता है। तो इस तरीके से मैं सारे रोटी को चिपका ली एक दूसरे के ऊपर। अब मैं इसको थोड़ा सा बेल के और पतला कर लेती हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से मैं बेल के थोड़ा सा बढ़ा ली। अब मैं गैस पे तावा रख दी थी, इस पे मैं इस रोटी को डाल देती हूँ और इसको हम धीमी गैस पे उलट पलट के थोड़ा सा पका लेंगे। तो इस तरीके से जब आपको नीचे की साइड लगे कि थोड़ा सा पक गया है तब आप इसको पलट दीजिए। फिर दूसरे साइड से भी थोड़ा सा लगे कि पक गया है तो फिर से उसको पलट दीजिए। इस तरीके से वाइट वाइट चित्ती इस पे आ जानी चाहिए, तब आप पलटिएगा। तो ये देखिए दोनों साइड से वाइट वाइट चित्ती आ गई है और ये दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा सीख गया है। तो जैसे ही ये सीखेगा इसका लेयर खुलने लगता है। तो इस तरीके से जब आपको लगे कि इसका लेयर खुल रहा है तो इसको आप इस तरीके से हाथ से हटा के अलग कर लीजिए। तो इसी तरीके से उलट पलट के हम सारे रोटी को लेयर से निकाल लेंगे। तो इस तरीके से आसानी से निकल जाता है। जैसे ही ये थोड़ा सा पकेगा कि ये निकलना शुरू हो जाता है। तो फिर से उलट दिए हैं और इसको अब हम दूसरे साइड से फिर से इसको निकाल लेते हैं। तो इसीलिए तेल और सूखा मैदा छिड़के थे ताकि ये आसानी से निकल जाए। तो ये देखिए दूसरा भी ये निकल गया है। इसी तरीके से हम सारे रोटी को निकाल लेते हैं। समोसा बनाने के लिए ये सीट मार्केट में रेडीमेड भी अवेलेबल मिलता है। तो अगर आपको इस तरीके से घर में नहीं बनाना है तो मार्केट वाला भी आप लाके उससे भी बना सकते हैं, लेकिन घर में भी बना सकते हैं। ये बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और बहुत जल्दी बहुत सारा आप बना के तैयार कर पाओगे। तो इस तरीके से सारे रोटी का लेयर में निकाल ली और आप देख पा रहे हैं कितना आसानी से ये निकल रहा है। तो इस तरीके से निकाल लेने के बाद अब हम इसको काट लेंगे। आप देख पा रहे हैं कितना बढ़िया हमारा सीट बन के तैयार हुआ है, एकदम पतला पतला सीट बना है। तो अब हम इसको काटेंगे। तो काटने के लिए एक दूसरे के ऊपर हम इसको फिर से अरेंज कर लेते हैं। तो इस तरीके से फिर से हम एक के ऊपर एक रख लेंगे और आप पिज़्ज़ा कटर या चाकू ले लीजिए, उससे आपको इसको चौखूट शेप में काट लेना है। तो इस तरीके से दोनों साइड हम पहले हटा देते हैं, उसके बाद ऊपर का साइड भी हटा देंगे और नीचे का साइड भी हटा देंगे। ये जो साइड जो हटा रहे हैं ना, इसका हम नमकीन बना लेंगे। बहुत बढ़िया इसका नमक पारा बनता है। तो इसको हम साइड में रख देते हैं, इसका नमकीन बना लेंगे।
इस साइड का भी काट के हम हटा लेंगे। इससे क्या होगा कि किनारा जो मोटा होता है ना, वो भी कट के निकल जाएगा और जो हमारा समोसे का सीट बनेगा वो एक शेप में बनेगा, देखने में अच्छा लगेगा, एक साइज़ का ही। तो इसलिए हम दोनों साइड काट के हटा दिए हैं और ऊपर और नीचे इधर से भी हम काट के थोड़ा-थोड़ा हटा देते हैं ताकि हमारा शेप अच्छा सा चौखूट आ जाए। इस तरीके से चौखूट शेप में आप काट लीजिएगा। उसके बाद आपको अगर बड़ा समोसा बनाना है तो थोड़ा चौड़ा काटिए और छोटा समोसा बनाना है तो थोड़ा पतला काटिए। मैं थोड़ा बड़ा ही बना रही हूँ तो इसको मैं दो भाग में काट लेती हूँ। इस तरीके से आप काट के तैयार कर लीजिए। एक ही बार में बहुत सारा सीट बन के तैयार हो जाता है। तो अब हम इसका समोसा बनाएंगे। समोसे को चिपकाने के लिए हम स्लरी बना के तैयार कर लेते हैं। तो एक चम्मच मैदा में दो चम्मच जितना पानी डाल के इसको बढ़िया से मिला के रख लीजिए। तो इस तरीके से गाढ़ा पेस्ट बन जाएगा। इससे हम समोसे को आसानी से चिपका सकते हैं। अब हम समोसे को फिल कर लेते हैं। तो समोसे को भरने के लिए इस तरीके से आप भर सकते हैं। तो प्याज का समोसा या कॉर्न का समोसा इसी तरीके से भरा जाता है। एक सीट ले लीजिए और कोना उठा के इस तरीके से बराबर से आप कोन शेप में इसको ले आइए। फिर से एक बार पलट के दोबारा से इसको उसी कोन शेप में ले जाइए और कॉर्नर में इस तरीके से स्लरी जो बना के रखे थे इसको लगा के अच्छे से चिपका देंगे। तो ये देखिए हमारा कोन बन के तैयार है। इसमें आप फिलिंग डाल लीजिएगा। तो इस तरीके से आसानी से आप प्याज का या कॉर्न का समोसा भर सकते हैं। इसमें जितना फिलिंग आपको पसंद है उतना डाल लीजिए और इसके साइड में कॉर्नर में हम थोड़ा सा और पेस्ट लगा देते हैं। अब ये एक्स्ट्रा जो सीट ऊपर से बचा हुआ है इसको हम इस तरीके से नीचे के साइड लाएंगे और ये कॉर्नर में जो कोना खुला दिख रहा है इसको हम अच्छे से अंगूठा से दबाते हुए लॉक करेंगे। एक्स्ट्रा जो सीट है इसमें हम फिर से लगा देते हैं स्लरी थोड़ा सा ताकि ये बढ़िया से चिपक जाए। और ये देखिए हमारा समोसा बनके तैयार है। तो इसी तरीके से हम सारे समोसे बना लेंगे। एक और समोसा मैं आपको भर के दिखाती हूँ। ये देखिए कोना उठाएंगे और जहाँ तक ये बराबर होगा वहाँ तक बराबर कर लेंगे। फिर से इसको उलट के और एक कोन शेप में ले आएंगे। ये जो कॉर्नर में जो खुला हुआ है इसको हम बंद करेंगे। तो इसके लिए पेस्ट लगा देते हैं पूरा ऊपर से नीचे तक, इस तरीके से चिपका देंगे अंगूठा से दबाते हुए। और ये देखिए कोन बन के तैयार हो गया है। इसमें हम मसाला डालेंगे एक या दो चम्मच, जितना आ जाए इसमें आसानी से उतना आप डाल लीजिए। और उसके ऊपर फिर से हम थोड़ा सा कॉर्नर में लगा लेते हैं ये पेस्ट। और ये जो एक्स्ट्रा जो बचा हुआ है सीट इसको हम नीचे की तरफ लाते हुए इस तरीके से लॉक कर देंगे।
एक्स्ट्रा जो ये सीट बचता है, आप इसको काट भी सकते हैं, नहीं तो इसको इस तरीके से फोल्ड भी कर सकते हैं। तो इसके ऊपर थोड़ा सा स्लरी लगा दीजिए और इस तरीके से फोल्ड कर लीजिए तो ये समोसा बन जाता है। बस थोड़ी सी प्रैक्टिस की आपको ज़रूरत होगी और ये समोसा बन जाएगा। तो मैं भर के तैयार कर ली, अब मैं इसको फ्राई कर लेती हूँ। तो मैं तेल पहले ही गर्म होने के लिए रख दी थी, तेल मीडियम गर्म है, इसमें मैं एक एक करके समोसा डाल देती हूँ और मीडियम फ्लेम पे हम इसको उलट पलट के बढ़िया से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। तो ये सीट से बनता है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है फ्राई होने में, थोड़ी ही देर में एक क्रिस्पी फ्राई होके तैयार हो जाएगा। तो बीच बीच में आप इसे उलटते पलटते रहिएगा और हर तरफ से ये गोल्डन ब्राउन होने तक और क्रिस्पी होने तक इसे फ्राई कर लेना है। तीन से चार मिनट में ही ये समोसा फ्राई होके तैयार हो जाता है। तो ये देखिए बढ़िया से इसके ऊपर कलर आ गया है और एकदम ये क्रिस्पी हो गया है। तो अब मैं इसको निकाल लेती हूँ और दूसरे बैच का भी समोसा हम इसी तरीके से फ्राई करके निकाल लेंगे। आप देख रहे हैं कितना बढ़िया हमारा समोसा बना है। ये एकदम क्रिस्पी रहता है, सॉगी नहीं होता है, क्योंकि हमने इसे सीड से बनाया है तो ये सॉगी नहीं होता है, क्रिस्पी ही रहता है। अगर आपको ज़्यादा देर तक स्टोर करके रखना है तो आपको इसको दो बार फ्राई करना पड़ेगा। तो मैं पहले जो बाकी का समोसा बचा हुआ है उसको एक बार फ्राई करके निकाल लेती हूँ, उसके बाद फिर से इसको दोबारा फ्राई करूँगी ताकि ये और भी क्रिस्प हो जाए और ज़्यादा देर तक क्रिस्प ही बना रहे। तो इस तरीके से दूसरे बैच का भी समोसा मैं रख दी फ्राई होने के लिए। और ये जो साइड जो काट के रखी थी इसको भी मैं थोड़ा पतला पतला काट लेती हूँ, क्योंकि इसका नमक पारा बहुत बढ़िया क्रिस्पी बनता है, तो इसे हम नमक पारा ही बना लेंगे। आप चाकू या कैंची से इस तरीके से लच्छा जैसा काट के इसको रख लीजिए। तो ये देखिए मैं रख ली। अब मैं इसको भी फ्राई करूँगी। तो पहले समोसे को फ्राई करके निकाल लेती हूँ। ये देखिए दूसरे बैच का भी समोसा फ्राई हो गया है, तो इसको भी हम निकाल लेते हैं। एकदम crispy crispy samosa, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है ना। तो इसको अगर आपको ज़्यादा देर तक रखना है तो फिर से एक बार आप इसको फ्राई कर लीजिए। ये क्रिस्पी समोसा डबल फ्राई होता है, तो ऐसे भी आप खा सकते हैं। अगर अभी खाना है तो ऐसे ही आप सर्व कर सकते हैं। अगर इसको बाद में खाना है तो तेल गरम ही है, इसमें एक बार फिर से आप इसको रख लीजिए और दोबारा जब फ्राई करिएगा तो एक से डेढ़ मिनट के लिए ही इसको फ्राई करिएगा। गैस का फ्लेम हाई ही रहने दीजिए और हाई फ्लेम पे एक बार फिर से इसको तेल में डाल के और उलट पलट के एक से डेढ़ मिनट के लिए इसको फ्राई होने देंगे और फिर से इसको अब हम निकाल लेंगे। दुकान वाले onion samosa, crispy samosa को दो बार ही फ्राई करके रखते हैं, तभी वो बहुत टाइम तक क्रिस्पी रहता है और सॉगी नहीं होता है। और ये नॉर्मल समोसा से थोड़ा अलग होता है, तो इसके लिए इसको आप दो बार फ्राई करके रखिए तो ये क्रिस्पी ही रहेगा, सॉगी नहीं होगा। अब जो हम नमक पारा काट के रखे थे इसको भी इसी तेल में फ्राई करके निकाल लेते हैं। तो ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाता है, दो मिनट का टाइम लगेगा और ये फ्राई हो जाएगा।
तो इसको भी हम इस तरीके से चलाते रहेंगे और ऊपर से क्रिस्पी होने तक और गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए बढ़िया से कलर आ गया इसके ऊपर और एकदम क्रिस्पी हो गया है। तो इसको फ्राई होने में दो से तीन मिनट का ही टाइम लगता है और ये फ्राई हो जाता है। तो इसको भी हम फ्राई करके निकाल लिए हैं। अब आप देखिए ये हमारा crispy corn samosa और ये नमक पारा दोनों बन के तैयार है।